Hello caddits, कैसे हो आप लोग? तो अभी हमने एक नई सीरीज चालू करी है doubt clearing series जिसमें हम आपके doubt solve करें जो भी अच्छे tough questions में आपको doubt आ रहे हैं या important questions में आपको doubt आ रहे हैं तो उनका video solution हम आपके लिए यहाँ पर बना रहे हैं अगर आप भी अपना doubt भेजना चाहते हैं तो whatsapp का group अभी join करें जिसकी link आपको description में दी हुई है चलो तो अभी पंजल्दी से start करते हैं horse and a cart cost rupees 1010 चीक है? the horse cost four times the cart find the cost of each दोनों का horse का और cart का दोनों का आपको price बताना है दोनों मिलाकर के कितने के हैं? 1010 के और horse जो है वो 4 गुना जादा है किस से? cart से तो दोनों के price बताने हैं ठीक है क्या? चलो बिना किसी देरी के जल्दी से start करते हैं let अपन ने क्या मना? let the cost of horses x मान लो कि जो घोड़ा है वो कितने का है? x ठीक है? और जो उसका cart है वो कितने का है? y ठीक है क्या? तो horse का अपन ने मन लिया x और cart का y तो एक बात तो जो question में दी है मैं नहीं कह रहा हूँ question में क्या बोल रही है? कि उन दोनों का price मिलाके कितना है? 1010 मतलब x और y मिलाके कितना है? 1010 ये एक रिस्ता आ गया पहला relation आ गया ठीक है? तो जो पूछा है ना सबसे पहले उसको मान लो कि let this is x, this is y अब question को पढ़ो कि दोनों मिलाके कितने कै? 1010 तो x plus y is 1010 और अब क्या बोला है? जो horse है वो cart से 4 गुना जादा है मतलब cart का जो price है बाजन मिलाई तो दो रिस्ता आ गया बस अब x की value क्या है? 4y इसको यहाँ पर रख दू तो y की value आ जाएगी y की आ जाएगी तो x की आ जाएगी चलो जल्दी से करते हैं बिना किसी तेरी के देखो ठीक है? ना सी यहाँ से यह x की value उठाके यहाँ पर पूट कर रहा हूँ x के जगा तो 4y प्लस यह वाला y is equal to 1010 तो 4y प्लस y 4 apple प्लस 1 apple कितना होता है? 5 apple तो 5y is equal to 1010 तो y की value कितनी आ जाएगी? 1010 by 5 यहाँ 5 multiply application में यहाएगा तो division में तो 5 to the 10 0 5 to the 10 202 तो y की value कितनी आ गई? 202 तो y की अगर 202 है तो x की value कितनी है? 4 गुना cart का price क्या आया? Price of price of cart is 202 तो price of horse कितना जाएगा? So price of horse is 4 times is 4 times the cart तो 808 तो दोनों की price पुछी थी? दोनों की price आ गई price of cart is 202 and price of horse is 808 असान था चलो लेकिन दो equation का था इसलिए मैंने यह इसका doubt आपको यहाँ पर दे दिया एक और बात जो आप लोग सब को धिहान से रखो यह जो series है ना यह बहुत important है भले ही कुछ doubts आपके खुद के नहीं है बट यह सारे questions जो है ना जो अच्छे questions में आपको लग रहे हैं कि हाँ चलों जैसे इसमें यह नहीं आ था दो equation दो को solve करना थो ए tough questions या important questions मैं उन ही सब की doubts तो बहुत सारे आ रहे हैं आप लोग होगी yes तो उन में से जो अच्छे questions है मैं उनके ही series बना रहा हूँ तो यह playlist जरूर check करें ठीक है तो channel में जाकर के playlist section में जाकर के जो doubt clearing series वाला आपका जो playlist है उसको जरूर check करें सारे questions के एक बार जल्दी जल्दी go through कर ले कि अचा यह तो आता है तो skip कर दिये जो नहीं आता है उसको देख लिए are we getting my point? चलो और हमने पूरा AISSE के लिए course बनाया है जिसमें पूरा mathematics के सारे lecture GK के, GS के, IQ के, English के सब के सारे lectures है Yes, तो अगर आप इस पूरे course के लिए enroll करना चाते हैं तो आप app download कर सकते हैं जिसकी link description में दी हुई है उस app में जाकर के आप store section में जाएंगे तो AISSE का आपको course दिखेगा जिसमें आप click करेंगे तो आपको सारी detail मिल जाएंगी और उसके content section में जाओगे तो सारे chapters के folder मिलेंगे जिसमें बहुत सारे free videos हैं, बहुत सारे free videos, materials, ठीक है सब कुछ दिये हुए है, class notes, ये सब कुछ दिये हुए है अगर आपको ये पूरा का पूरा course के लिए register करना है तो इस link ये यहाँ पर के जो आपका button होगा उसमें click करें उसमें click करके आपको बहुत सारे payment gateway मिलेंगे जिससे आप enroll करके पूरे एक साल के लिए पूरा का पूरा course enroll कर सकते हैं, आपको जब जोन सा मर्जी हो, जितने बार देखना हो आप उतने बार उस course को देख सकते हैं, उस video को देख सकते हैं, अपने doubts क्लियर कर सकते हैं इतना ही नहीं, इस course में हम आपके लिए live भी आएंगे बाद में, Google Meet में या फिर YouTube में ताकि आपके जो doubts होगर आते जा रहे हैं, उनको भी clear कर सके, clear है क्या, चलो, तो फिर अगले वीडियो में मिलूँगा, अगले doubt के साथ, तब तक के लिए हसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो, स्वारवसर की class, जैहिन, वैबाई, टेक क्यार